मुख्यमंत्री उपेश बगहेल को महादेव एप्रमोटर से दबारा 508 करोड रुपए का भुक्तान करने के इडी के दावे पर केंद्री मंत्री स्मिती रानी ने कहा कि सत्ता में रहकर 60 का खेल 36 गर कॉंगरिस नेतिद्व का चहरा बन गए हैं देश के सामने हुपेश बगहेल के खिलाब कुछ चौकाने वाले तत्ति सामने आया हैं असीमदास नाम के शक्स के पास से 5.5 करोड से जादा की रकम जब की गई है क्या ये सच है कि कॉंगरिस नेताओं को असीमदास से पैसे शुभम सोनी के आदेश पर मिले थे क्या ये सच है कि असीमदास को शुभम सोनी ने रैपूर्ज जाकर चुनावी खर्च के रूप में बगहेल को पैसे देने का आदेश दिया था किंद्री मंत्री स्मिती रानी का कहना है कॉंगरिस पार्टी हवाला अपेटरों के जरिये 36 गड़ का चुनाओं लड़ रही है सत्ता में रहकर सत्ता का खेल 36 गड़ कॉंगरिस नेत्रित्व का एक बहुत बड़ा चेहरा बन चुका है कल बुपेश भगेल जी के खिलाफ कुछ चौका देने वाले तथ्य देश के सामने प्रस्तुत हुए है असीम दास नामक एक व्यक्ति से पांच करोड तीस लाग से जादा पैसा बरामद हुआ है मैं आज आपके माध्यम से कुछ प्रश्न पूछना चाहती हूं क्या ये सत्य है कि कॉंग्रिस के नेताओं को च्छत्तीस गड़ में शुभम सोनी के माध्यम से असीम दास पैसा पहुंचाते थे क्या ये सत्य है कि शुभम सोनी के माध्यम से एक वोईस मेसेज के माध्यम से असीम दास को ये आदेश दिया गया कि वो राइपुर जाएं और बग्हेल को चुनाओं के खर्चे के लिए पैसा दे क्या ये सत्य है कि दो नवेंबर होटेल ट्राइटन में असीम दास से सर्च में पैसा बरामद हुआ क्या ये सत्य है कि अलग-अलग बैंक अकाउंटों से पंदरा करोड पचास लाख प्रिवेंशन अव मनी लॉंडरिंग अक्ट के तहत फ्रीज किया गया ये सारे प्रश्ण आज मैं भुपेश भगेल जी से और कॉंग्रेस के नित्रित्व से कर रही हूं असीम दाश ने अपने स्टेट्मेंट में ये कुबूल किया है कि वो दुबाई से आदेश अनुसार राइपुराए उनको आदेश ये हुआ था कि कॉंग्रेस के चुनाओं के खर्चे के लिए पैसा दिया जाए असीम दाश ने ये कुबूल किया कि ये पैसा महादेव आप के इल्लीगल बेटिंग ऑपरेशन्स का पैसा है असीम दास ने कुबूल किया के शुभम सोनी महादेव आउनलाइन बुक के टॉप लेवल मैनेजमेंट में शामिल हैं ये तत्य चौका देने वाला है कि जिस शुभम सोनी के बारे में असीम दास ने स्टेटमन्ट दिया है एविडिन्स ये माना जाता है कि इन्वेस्टिगेशन एजिंसी के पास शुभम सोनी की आवाज में भी उपलब्ध है चत्य गड़ का चुनाओं कॉंग्रेस पार्टी हवाला उपरेटर से लड़ रहे हैं चत्य गड़ पुलीस आंद्र पुलीस ये दोनों भारतिय जनता पार्टी के प्रसाशनिक संद्रक्षन में नहीं चलते तो क्या भुपेश भगेल अपनी सरकार को कड़गरे में खड़ा कर रहे हैं